ये वीडियो देखने से पहले मैं रेकमेंड करूंगा कि आप मेरा ये वीडियो देखोगे तभी इस वीडियो का फ़ायदा होगा। तो अब स्टार्ट करते हैं Storytelling masterclass. तो ये वाली जो वीडियो है इसको मैंने पांच पार्ट में डिवाइड किया हुआ है और ये उसकी टाइमिंग है। आप किसी पे भी स्किप कर सकते हो, अगर आप बहुत जल्दी जल्दी में हो या शॉर्ट वीडियो देखने की आदत लग गई है तो आप किसी भी पार्ट पे स्किप कर सकते हो, लेकिन मैं रेकमेंड करूंगा कि आप पूरा देखोगे तभी चीज़ों को समझ में आएगा। तो स्टोरी टेलिंग के वैसे तो बहुत सारे कॉन्सेप्ट है। आप किसी भी फिल्म स्कूल में जाते हो या कहीं पे भी आप जाओगे किसी बड़े इंस्टीट्यूट में काफ़ी जहाँ पे एक्चुअल क्रिएटिविटी सिखाई जाती है तो आपको बहुत सारे Storytelling Concept के बारे में बताएंगे। लेकिन यूट्यूब पे जो मेनली जितने भी यूट्यूबर है वो बेसिकली तीन टाइप के स्टोरी टेलिंग का जो कॉन्सेप्ट है वही फॉलो करते हैं। तो एक एक करके हम सारे कॉन्सेप्ट के बारे में समझते हैं, ठीक है। तो पहला जो यहाँ पे कॉन्सेप्ट है उसको हम बोलते हैं थ्री एक्ट कॉन्सेप्ट, ठीक है। इसके अंदर होता क्या है कि आप किसी भी स्टोरी को तीन पार्ट में डिवाइड करते हो, है ना। जो भी आपकी स्टोरी है उसको तीन पार्ट में हम डिवाइड करते हैं और ये कॉन्सेप्ट हर जगह फॉलो होता है, चाहे थिएटर प्ले हो, चाहे डॉक्यूमेंट्री हो, चाहे मूवी हो, चाहे नॉवेल्स आप कुछ ही पढ़ते हो तो वहाँ पे यही वाला फॉर्मेट प्ले होता है कि आप किसी भी स्टोरी को तीन पार्ट में आप यहाँ पे डिवाइड कर सकते हो। अगर आप बहुत सारे यूट्यूबर पे अगर आप जो जो मतलब कॉन्सेप्ट वाले जो वीडियोस देखते हो तो उसमें आपने देखा होगा कि वो लोग तीन चैप्टर में चीज़ों को बनाते हैं, है ना। जैसे कि फॉर एग्जाम्पल मैं आपको बताऊँ कि जैसे कि मान लो कि आपके आपके ऊपर अडानी के ऊपर वीडियो बनाना है तो वहाँ पर अगर आप ये कॉन्सेप्ट फॉलो करोगे तो यहाँ पे तीन पार्ट में उसको डिवाइड करोगे, है ना। The rise, the attack, the fall, ये तीन तीन चैप्टर हो गया कि भाई अडानी ने राइज कैसे किया, उसके बाद अटैक कैसे हुआ और फिर उसने फॉल कैसे हुआ। तो ये तीन पार्ट में इसको हम डिवाइड करेंगे, तो इसको हम बोलते हैं थ्री एक्ट कॉन्सेप्ट, जिसके बारे में आपने जाना। सेकंड कॉन्सेप्ट यहाँ पे है नैरेटिव स्टोरी टेलिंग, जो कि यूट्यूब पे बहुत ही ज़्यादा फेमस है। नैरेटिव स्टोरी टेलिंग क्या होता है कि स्टोरी टेलिंग विथ एग्जाम्पल, है ना। अगर आप कोई चीज़ें बता रहे हो तो उसको आप एग्जाम्पल के साथ यहाँ पे बता रहे हो। जैसे कि मैं आपको अगर बताऊँ कि भाई अगर आपके प्रोडक्ट की पैकेजिंग अच्छी हो तो आप पत्थर भी बेच सकते हो, तो तो एक्चुअली पत्थर सच में बेच सकते हो। और और मुझे अगर आपको ये प्रूफ करना होगा तो ये वाला जो जब पेट रॉक वाला जो कॉन्सेप्ट है जिसमें एक बंदे ने अच्छी पैकेजिंग के साथ में पत्थर को भी बेच दिया था, वो कॉन्सेप्ट के थ्रू मैं आपको ये स्टोरी समझाऊंगा।
That one woman who bought one of these brought it back saying it was moving in the box when she bought it, but when she got it home, it stopped moving.
तो भाई थर्ड जो यहाँ पे चैप्टर है वो है क्रोनोलॉजिकल नैरेटिव। इसमें क्या होता है कि मान लो आपको किसी के बारे में बताना है तो आप स्टार्टिंग से स्टार्ट करते हो। जैसे कि आपको मेरे बारे में बताना है तो आप स्टार्टिंग से स्टार्ट करोगे कि भाई एक कोई बंदा था जो इस गांव में इस दिन को पैदा हुआ था और वहाँ से आप उसकी जो उसकी जो वीडियो है, जो उसका इन्फॉर्मेशन है या फिर जो उसका डॉक्यूमेंट्री है वो आप वहाँ से स्टार्ट करोगे। तो आपने अक्सर इस टाइप का वीडियो देखा होगा कि जो फैक्ट्स वाले चैनल होते हैं या जो बहुत सारे चैनल है जो स्टार्टिंग से स्टार्ट करते हैं, सबसे पहले आपको ले जाते हैं कि उसका जन्म कहाँ हुआ था, फिर कैसे उसके दिमाग में आइडिया आया, फिर कैसे वो यहाँ तक यहाँ तक पहुँचा। तीन कॉन्सेप्ट है जो यूट्यूब पे बहुत ज़्यादा फेमस है और इस कॉन्सेप्ट के बारे में आपको इसका नाम एटलीस्ट आपको याद करना बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, क्योंकि आज के डेट में आ गया है चैट जीपीटी, है ना। अगर आप इस कॉन्सेप्ट में आप किसी को बताओ कि भाई मुझे इस कॉन्सेप्ट में मैं इस कॉन्सेप्ट में एक स्क्रिप्ट लिख के दो, तो वो सबसे पहले वो बंदा इस Concept Concept के ऊपर Research करेगा, फिर आपको कोई Script लगा के देगा। लेकिन चैट जीपीटी वाले चीज़ों से आप उसको जस्ट बताओ कि मुझे इस Concept में ये चीज़ चाहिए, आपको सेम टू सेम फॉर्मेट बना के देगा, जिसके बारे में हम आगे बात करेंगे कि चैट जीपीटी को कैसे यूज़ करना है। लेकिन ये Concept समझना बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ठीक है। Research करना एक सबसे बड़ा पेन है और सबसे बड़ा टास्क है किसी भी कंटेंट क्रिएटर के लिए, है ना। और जितने भी कंटेंट क्रिएटर यहाँ पे है यूट्यूब पे, तो उसको वो सब बिजनेस करने आए हैं। तो अगर आपके दिमाग में ये है कि वो सारा बंदा खुद ही Research करता है, खुद ही वीडियो बनाता है, खुद ही एडिट करता है, तो ये बात आप अपने दिमाग से निकाल दो। वो सब बिजनेस कर रहे हैं यहाँ पे, और बिजनेस करने के लिए चाहिए होती है टीम, है ना। और वो देखो, हर हर किसी के पास में Research करने के लिए कोई और है, एडिट करने के लिए कोई और है, है ना। वीडियो शूट वो खुद करके बाकी उस सामने वाले को दे देता है, बाकी सारी टीम उसके ऊपर काम करती है। लेकिन वो जो टीम है वो यूजलेस है अगर आपको खुद सेंस नहीं होगा कि आप क्या Story क्राफ्ट कर रहे हो, है ना, कि वीडियो एक्चुअली बनाना किस पे है ना, Research करना किस पे है। एक चीज़ आपको ध्यान में हमेशा रखना है, ये तीन Concept जो मैंने आपको बताया स्टोरी टेलिंग के, ये आपको याद रखना है, है ना। कोई भी आप Story सोचते हो तो आपको बस ये देखना है कि ये वाली Story किस वाले चीज़ में फिट होगी, है ना। तो सबसे पहले मैं यहाँ पर ओपन कर रहा हूँ चैट जीपीटी, है ना, और एक फ्रेश टॉपिक के ऊपर Research करते हैं कि मैं अगर उस यूट्यूबर की जगह पे होता तो मैं कैसे वीडियो बनाता एक फ्रेश टॉपिक के ऊपर, और कैसे मैं उसको क्राफ्ट करके एक Story में, एक Script में कन्वर्ट करता, और फिर कैसे उसको मैं एडिट करता, वो सब हम इस वीडियो में बात करेंगे, ठीक। तो सबसे पहले हम लेके चलते हैं टॉपिक। सबसे पहले आपको डिसाइड करना होगा कि आपको वीडियो किसके ऊपर बनाना है। अब टॉपिक चूज़ करने के दो ऑप्शन होते हैं। फर्स्ट, जो करंट अफेयर में चल रहा है, जो आजकल में जो इवेंट्स हो रहे हैं उसके ऊपर आप वीडियो बना सकते हो, वो बहुत ईजी है, उसके ऊपर Research ही नहीं करना, वो तो सामने दिया दी, दी गई सारी चीज़ें होती है, बस आपको उस वाले फॉर्मेट में Story बनानी है। सेकंड होता है कि जब आप खुद एक नया टॉपिक चूज़ करके लाते हो जो बहुत इंटरेस्टिंग हो और जिसके बारे में लोगों ने आज से पहले सुना ही नहीं हो, सोचा ही नहीं हो, तो उसके जो सारे सेंसेज है वो एक्टिवेट हो जाते हैं, यार ये नया चीज़ क्या हो गया, और फिर डोपामिन वाली बात आ जाती है और फिर आपके वीडियो को वो इंगेज हो जाते हैं, फिर उसको आपकी वीडियो में लत लगनी स्टार्ट हो जाती है, ठीक है। तो वो जो फ्रेश कंटेंट होता है, जो फ्रेश टॉपिक होता है, वो कैसे निकालते हैं, वो जस्ट मैं आपको यहाँ पे समझा रहा हूँ, ठीक है। तो सबसे पहले हम यहाँ पे एक टॉपिक लेते हैं, है ना, एक, एक यहाँ पे एक, एक वर्ड लेते हैं जिसके ऊपर हम सारा के सारी चीज़ें क्राफ्ट करेंगे, ठीक है। तो यूट्यूब पे बहुत सारा, बहुत ज़्यादा वीडियो चलती है वर्ल्ड वॉर के ऊपर। आज के डेट में वर्ल्ड वॉर के ऊपर बहुत सारे लोग वीडियोस बना रहे हैं कि भाई वर्ल्ड वॉर हो जाएगा तो क्या होगा क्या नहीं होगा, ठीक है। अब वर्ल्ड वॉर के ऊपर मैं नया क्या कर सकता हूँ, है ना, या आप नया क्या कर सकते हो, तो उसके ऊपर यहाँ पर डिस्कस करते हैं। तो सबसे पहला जो यहाँ पे वर्ड है वो हम लॉक करते हैं अपने दिमाग में, जो है वर्ल्ड वॉर, ठीक है, लेके आना है। तो एक आइडिया मुझे सोचना होगा जिससे, जिसको मैं वर्ल्ड वॉर से रिलेट करवा सकूं। जैसे मेरा काम क्या है, मेरा काम क्या है, मैं आप लोगों को एक अलग लेवल का वीडियो एडिटिंग सिखाता हूँ, ग्राफिक डिजाइनिंग सिखाता हूँ, जो मैं अपनी वेबसाइट पे बहुत ही एक्सट्रीम लेवल पर सिखाता हूँ और जो मैं कोर्सेज यहाँ पे लेकर आता हूँ, ठीक है। तो ये मेरा जो है वो मैं करता हूँ, ठीक है। अब मैं वर्ल्ड वॉर को ग्राफिक डिजाइनिंग से मुझे कनेक्ट करना है, ठीक है, वो मैं कैसे करूँगा, क्या मैं उसे कर सकता हूँ? मैं नहीं कर सकता, लेकिन चैट जीपीटी कर सकता है, क्योंकि उसके पास बहुत सारा इन्फॉर्मेशन है और एक ग्राफिक डिजाइनिंग को वर्ल्ड वॉर से कनेक्ट कर सकता हूँ, ठीक है। तो मुझे यहाँ पे सीधा चैट जीपीटी में जाना है और सिंपल लिखना है ना, ग्राफिक डिज़ाइन impact on world war, ठीक है। अब यहाँ पे उसने आंसर देना स्टार्ट किया, ठीक है। और यहाँ पे हमें हमें ये देखते हैं, या देखते हैं कि हम यहाँ पे कनेक्ट कर सकते हैं कि नहीं कर सकते। तो उसने कुछ चीज़ें यहाँ पे निकाल के यहाँ पे दी है। अब हम इसको थोड़ा सा पढ़ना स्टार्ट करते हैं, ठीक है। अब ये बता रहा है कि हाँ, ग्राफिक डिज़ाइनिंग बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले किया था वर्ल्ड वॉर में। उसमें क्या हुआ था, जो उसका प्रोपेगेंडा था या जो कम्युनिकेशन था, जो मिलिट्री और जनता के बीच में, जो नॉर्मल पब्लिक के बीच में जो कम्युनिकेशन हो रहा था, उसमें ग्राफिक डिज़ाइनिंग का बहुत बड़ा यूज़ हुआ था। और इसमें बहुत सारे जो बहुत सारे पोस्टर्स है वो उस उस ज़माने में क्रिएट किए थे जो आज तक भी वायरल है। जिसमें से एक पोस्टर वो बता रहा है कि भाई कीप काम वाले जो पोस्टर आपने देखा होगा, ये वर्ल्ड वॉर का ही पोस्टर है जो उस समय पे रिलीज हुआ था। तो हमारे पास में ये कुछ नया इन्फॉर्मेशन आया कि भाई वर्ल्ड वॉर में ग्राफिक डिज़ाइनिंग यूज़ हुआ था। और अब हम इसको और भी ज़्यादा इंटरेस्टिंग बनाते हैं जिससे लोगों में और भी ज़्यादा इंटरेस्ट जगे, ठीक है। तो मान लो कि मान लो कि जो प्रोपेगेंडा जब कोई ब्रिटिश गवर्नमेंट फैला रही होगी तो उसके काउंटर में भी चीज़ आ रही होगी। जैसे कि बीजेपी सोशल मीडिया टूल का यूज़ कर रही है तो कांग्रेस भी यूज़ कर रही है ना। तो उस ज़माने में अगर ब्रिटिश गवर्नमेंट ग्राफिक डिज़ाइनिंग को एज ए टूल लेके चल रही थी तो क्या नाजी वाले जर्मन लोग थे वो भी ग्राफिक डिज़ाइनिंग को यूज़ कर रहे थे? तो उसके बारे में हम यहाँ पे, तो फिर हम यहाँ पे सिंपल लिखते हैं कि काउंटर है ना, ऑफकोर्स काउंटर क्या होगा डिज़ाइन से, counter poster by Nazi on world world war, ठीक है। अब ये चैट जीपीटी इसको एनालाइज करेगा और यहाँ पे वो बताएगा कि हाँ सच में ऐसा हुआ। और यहाँ पे तो फिर जो काम अभी हम कर रहे हैं, ये सेम काम करने के लिए चैट जीपीटी आने से पहले हमको चाहिए होता था टीम, बहुत ही इंटेलिजेंट टीम। जितने भी यहाँ पे यूट्यूबर है सबका जो रिसर्च वाला बंदा है बहुत ही इंटेलिजेंट होता है, वो स्टोरी क्राफ्ट करता है, वो आइडियाज़ लेकर आता है और यही सब। लेकिन अब आपके पास चैट जीपीटी है तो आपके लिए सब कुछ ईजी है। जैसा कि मैंने आपको बताया, ये वीडियो बहुत सारे लोगों का ड्रीम पूरा करने वाला है, ठीक है। तो यहाँ पे इसने बताया कि हाँ वर्ल्ड वॉर के टाइम में नाजी ने भी कुछ पोस्टर यहाँ बनाए थे, पोस्ट, कुछ कुछ पोस्टर यहाँ बनाए थे जो कि उसके काउंटर में था, है ना। अगर अगर ये अगर यहाँ यूएस गवर्नमेंट कुछ और रिलीज़ करती थी तो यहाँ पे नाजी वाले कुछ और पोस्टर रिलीज़ करते थे। तो हमने यहाँ पे एक स्टेप पार किया कि हमारे पास ये रिसर्च डॉक्यूमेंट है हमारे पास कुछ कि हाँ ये सच में हुआ था, प्रूफ है, अब हमें इसके ऊपर कंटेंट चाहिए। तो अब ये सारे के सारे इसके जो मटेरियल है जैसे पोस्टर, इमेज, ये सारे आपको गूगल पे मिल जाएंगे। जैसे कि मैंने ये यहाँ पे कुछ पोस्टर फाइंड किया है जो कि प्रोपेगेंडा फैलाने के लिए ब्रिटिश और नाजी वाले दोनों ने उसको यूज़ किया था वर्ल्ड वॉर टू के अंदर। इस पॉइंट के बाद में आपको चाहिए होता है स्क्रिप्ट राइटर, जो आपके लिए एक स्टोरी क्राफ्ट कर सके जिसको आप सेम टू सेम यहाँ पे अपने वीडियो में बोलने वाले हो। लेकिन अब चैट जीपीटी वो सारा काम कर देता है। मतलब मैं चैट जीपीटी इसलिए यूज़ क्योंकि मैं अब यही यूज़ करता हूँ, है ना।
और मैंने, मैं भी बहुत सारे यूट्यूबर के टच में हूँ और उन्होंने भी ये सारी चीज़ें यूज़ करना स्टार्ट कर दिया है। तो आपको भी अब बहुत बड़ी टीम नहीं चाहिए, आपके पास दो लोग चाहिए, एक एडिटर दूसरा आप खुद। अगर आप खुद एडिट कर सकते हो वेल एंड गुड है, नहीं तो आपको एक एडिटर चाहिए बस, बाकी सारी चीज़ें आप खुद इस टाइप के वीडियोज़ को प्रोड्यूस कर सकते हो। लेकिन आपको ये वीडियो आपके लिए इंपॉर्टेंट था कॉन्सेप्ट समझना, ठीक है। तो अब चलते हैं अपने स्टोरी के ऊपर कि इस रिसर्च वाले चीज़ों से हम स्टोरी कैसे डॉक्यूमेंट करें, कैसे फाइल करें, ठीक है। तो उसके लिए भी आपको कुछ नहीं करना, आपने जो तीन कॉन्सेप्ट जो आपने सीखा था, है ना, उसमें से कोई सा भी एक कॉन्सेप्ट यहाँ पे पिक करना है, ठीक है। आप चाहो तो किसी भी कॉन्सेप्ट में इसको डाल सकते हो। तो मैं यहाँ पे थ्री एक्ट वाला जो कॉन्सेप्ट है उसके अंदर इसको डाला हूँ, तीन पार्ट में मैं यहाँ पे इसके ऊपर डाल रहा हूँ। तो सिंपली मैं इसको बोल रहा हूँ भाई चैट जीपीटी के मुझे यहाँ पे इसको तीन पार्ट वाले स्टोरी में मुझे यहाँ पे लिख के एक, एक स्टोरी क्रिएट करके यहाँ पे दे दो। ड्यूरिंग वर्ल्ड वॉर टू। तो फिर आप यहाँ पे देख सकते हो कि इसने उसको तीन पार्ट में यहाँ पे बना के मुझे दे दिया। फर्स्ट पार्ट का यहाँ पे नाम रखा है the use of graphic design as a propaganda, ठीक है, जो कि परफेक्ट है, जिसने एक यहाँ पे एक स्टेज सेट किया है कि प्रोपेगेंडा के थ्रू कैसे यूज होगा, ठीक है। The work of graphic designer, उसके बाद में जो उसके पीछे का जो ग्राफिक डिजाइनर किस तरीके से वर्क किया है, कैसे इंपैक्ट किया लोगों के, जैसे टाइपोग्राफी, बोल्ड इमेज, उसके बारे में लिखा है, ठीक है। उसके बाद में उसने legacy of graphic designing during world war के बारे में बताया कि आज के डेट में भी उसका जो इमेज है वो आज के डेट में भी उतना इंपैक्टफुल है जैसे पहले था, उसके बारे में यहाँ पे बात किया। ये कुछ इमेजेस है जो आज भी लोग मीम्स की तरह यूज़ करते हैं, आज भी लोग इसको यूज़ करते हैं। आपने अक्सर देखा होगा जो कोई सैड होता है या कुछ कुछ किसी को बोलना होता है तो ये इमेज डाल देते हैं, भाई कीप काम बी हैप्पी वाला, ये ये चीज़ें आज भी यहाँ पे यूज़ होती है। तो इस फॉर्मेट में यहाँ पे डाला है। आपको लगता है कि नहीं आ, ये तीन पार्ट हमें नहीं चाहिए, तो आप इसको दोबारा रीराइट करने के लिए बोल सकते हो कि भाई हमें यहाँ पे अलग पार्ट में चाहिए, ठीक है। अब बात है कि यहाँ पे इंग्लिश में, तो सिंपली उसको बोलते हो कि भाई convert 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 this in Hindi. ये सारे की सारी चीज़ों को इसने हिंदी में ऊपर आपको कन्वर्ट करके मिल जाएगा। अगर आपको हिंदी में बोलना है तो हिंदी में बोल लो, टोटली आपके ऊपर है। तो इसको पूरा का पूरा अच्छे तरीके से आपको कन्वर्ट करके मिल गया है ना। प्रॉब्लम है कि मशीन मशीन की तरह ही काम करेगा, वो आपको इमोशन क्रिएट करके नहीं देगा, है ना, वो जस्ट आपको एक स्टोरी बना के दे देगा। अब स्टोरी में से स्क्रिप्ट आपको खुद बनाना है। अब आपको क्या करना है कि यहाँ पे एक ह्यूमन टच ऐड करना है, है ना। आपको यहाँ पे स्टोरी को एक ओपनिंग देना होगा और ओपनिंग इतना इंगेजिंग होना चाहिए, और ओपनिंग के लिए ह्यूमन टच के अलावा दूसरा कोई ऑप्शन नहीं है। वो आपके दिमाग में आपको इमोशन पता है कि सामने वाले को क्या इमोशन चाहिए, तो आप यहाँ पे सिंपल लिख सकते हो। जैसे फॉर एग्जांपल, मैं जस्ट एग्जांपल बता रहा हूँ, और डिटेल में करेंगे और चीज़ें हो जाएगी। स्टार्टिंग में एक ओपनिंग चाहिए और ओपनिंग को ऐड करना है कि पार्ट वन में वो ओपनिंग का जो एंडिंग है वो पार्ट वन पे कैसे चला जाए, ठीक है। कि वर्ल्ड वॉर में जब एक लड़ाई बंदूक, गोली और बॉम्ब से लड़े जा रहे थे, तो सेम उसी टाइम पे एक वॉर और चल रहा था जो था ग्राफिक डिज़ाइन वॉर। गोली बंदूक तो सिर्फ जान ले रही थी, लेकिन ग्राफिक डिज़ाइन का ऐसा इम्पैक्ट था वर्ल्ड वॉर में जो लोगों के माइंडसेट बदल रहे थे और जो गवर्नमेंट है वो अपना प्रोपेगेंडा लोगों तक फैला रहे थे।
तो फिर मैं यहाँ पे प्रोपेगेंडा इस वर्ड पे यहाँ पे एंड किया है और ये Part 1 की शुरुआत हो सकती है ना। अब यहाँ पे डाल सकते हो कि Part 1 graphic design as a propaganda. तो इस तरीके से आपको एक स्टोरी नरेट करना है और इसको इस स्क्रिप्ट में कन्वर्ट करना है। और ये चाहो तो आप खुद भी करवा सकते हो या फिर आप स्क्रिप्ट राइटर से भी इसको करवा सकते हो। आप स्क्रिप्ट कितना भी अच्छा लिख लो उससे कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा जब तक आप एक कॉन्सेप्ट नहीं चूज़ करोगे, जैसा कि मैंने आपको बताया। और ये स्टोरी टेलिंग, वीडियो एडिटिंग के बारे में बहुत ही डिटेल में आपको सीखना है ना, तो ये जो मेरा कोर्स है, एक कोर्स है एडिट एंड कट्स, जिसमें मैं बहुत डिटेल में बात किया है दो थाउजेंड रुपीज़ का। और सेकंड जो मेरा कोर्स है जिसमें फॉन्ट्स और बाकी सारी चीज़ों के बारे में आपको समझ में आएगा, वो है अनलॉक टाइपोग्राफी। ये दो कोर्स का कॉम्बिनेशन से आप वीडियो एडिटिंग में यहाँ से यहाँ जा सकते हो। और मेरे सारे के सारे कोर्स अगर आपको लेना है जिसके अंदर अथाह नॉलेज है, वो सारे कोर्स 1500 का मिल रहा है, जो मेरी वेबसाइट पर अभी ऑफर चल रहा है, वहाँ से आप चीज़ों को ले सकते हो। और ये कुछ वहाँ से आप वेबसाइट को ले सकते हो।